अजय राय जी, आपका जन्म बनारस में ही हुआ है। अफसोस कि ना तो अजीत अंजुम के समझ में आया और ना ही अजय राय के समझ में आया। बार बार दर्जनों बार अस्सी मैया को नाला नाला कह रहे हैं, अभी भी प्राकृतिक गुण है अस्सी में।
अस्सी नदी को नाला बनाइए, ढक दिया, वो देख लीजिए नाला गिर रहा है, आप देख सकते हैं ये गंगा में।
हाँ हाँ।
आज से नहीं है ये, यहाँ ये गंगा
ये नाला बहता हुआ गंगा में, ये देखिए गंगा की धार, ये हजारों गैलन पानी ऐसे गंगा में सीधे आ रहा है।
देखिए आप 24 घंटे इसको अस्सी नदी बोला जाता था, अब ये अस्सी नाला हो गया होगा।
हाँ। तो यहाँ ऐसे कितने नाले ऐसे गिर रहे हैं गंगा में?
पचासों नाले गिर रहे हैं। हाँ,
दोस्तों, ये अस्सी नदी और गंगा जी का संगम प्रधानमंत्री जी को नहीं दिखता, नहीं दिखता है यूपी के सीएम आदित्यनाथ योगी को, नहीं दिखता है कांग्रेस के राहुल गांधी को, नहीं दिखता है समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव को, और नहीं दिखा अजय राय को जो यहां से प्रत्याशी है। अजीत अंजुम के साथ एक वीडियो हमने देखा, अजीत अंजुम को भी नहीं दिखा कि यह अस्सी नदी है। बार बार नाला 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 शब्द का प्रयोग कर रहे हैं। अब अजय राय पर तरस खाता हूं, तरस यह खाता हूं,
अस्सी नदी को नाला बनाइए, ढक दिया, वो देख लीजिए नाला गिर रहा है, आप देख सकते हैं ये गंगा में।
हाँ हाँ।
आज से नहीं है ये, यहाँ ये गंगा
ये नाला बहता हुआ गंगा में, ये देखिए गंगा की धार, ये हजारों गैलन पानी ऐसे गंगा में सीधे आ रहा है।
देखिए आप 24 घंटे और ऐसे कम से कम पचासों नाले गंगा जी के अंदर गिर रहे हैं। इसको अस्सी नदी बोला जाता था, अब ये अस्सी नाला हो गया होगा।
हाँ। तो यहाँ ऐसे कितने नाले ऐसे गिर रहे हैं गंगा में?
पचासों नाले गिर रहे हैं। हाँ,
प्रधानमंत्री जी ने तो 10 साल में नहीं देखा, उनके महापौर ने नहीं दिखाया, उनके तमाम मंत्रियों ने नहीं दिखाया, विधायकों ने नहीं दिखाया, संज्ञा शून्य बने रहे। अब यह देखिए ना, यहीं से महाराज धीराज योगी राज जी की नाव चली थी, मतलब यही उन्होंने किया था लोगों से जनसंवाद 5 दिन पहले। अब आप देखिए यही संगम है, अभी इसका पानी रोका गया है, थोड़ी देर में खोल दिया जाएगा। अ, मायावती जी के समय में इसका, इसे बनाया गया था, ट्रीटमेंट प्लांट लगाया गया था, लेकिन यह पूरी तौर पर, अ, फेल तो नहीं कर सकता, लेकिन पानी वैसे ही आता है। अब इधर देख लीजिए, अस्सी मैया है, अजय राय को नहीं पता कि 52 तालाबों से होकर के 8 किलोमीटर की दूरी तय करने वाली यह नदी मृत प्राय हो गई है, यह नदी मर गई है। 8 किलोमीटर की दूरी तय करने वाली 52 तालाबों को स्पर्श करते हुए यहाँ संगम के रूप में गंगा को समर्पित करने वाली अस्सी मैया मर गई है और यह संकट मोचन से होकर के आती है। संकट मोचन यानी जिसकी स्थापना गोस्वामी तुलसीदास जी ने किया था और हनुमान जी ने उन्हें दर्शन दिया था, उस संकट मोचन से होकर के आती हैं, बजबजाते हुए जल मल कूड़ा कचरा करकट सब कुछ बहाते हुए अजय राय को नहीं दिखा।
अस्सी नदी को नाला बनाइए, ढक दिया, वो देख लीजिए नाला गिर रहा है, आप देख सकते हैं ये गंगा में।
हाँ हाँ।
आज से नहीं है ये, यहाँ ये गंगा
ये नाला बहता हुआ गंगा में, ये देखिए गंगा की धार, ये हजारों गैलन पानी ऐसे गंगा में सीधे आ रहा है।
देखिए आप 24 घंटे और ऐसे कम से कम पचासों नाले गंगा जी के अंदर गिर रहे हैं। इसको अस्सी नदी बोला जाता था, अब ये अस्सी नाला हो गया होगा।
हाँ। तो यहाँ ऐसे कितने नाले ऐसे गिर रहे हैं गंगा में?
पचासों नाले गिर रहे हैं। हाँ।
ये अब क्या कौन सी जगह है ये? ये नगवा, नगवा अस्सी के आगे ये नगवा हो गया।
अच्छा।
अजय राय जी, आपका जन्म बनारस में ही हुआ है, माना कि गाजीपुर के आप निवासी हैं, आपके पूर्वज, लेकिन जन्म क्रम यही हुआ है। और अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद से लेकर के भारतीय जनता पार्टी के कई बार आप विधायक रहे, मिनिस्टर भी रहे भारतीय जनता पार्टी के, अब कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष हैं, आप तीसरी बार चुनाव लड़ रहे हैं लोकसभा का, आपको नहीं दिखाया। तरस खाता हूं, अगर उन पर नाउम्मीद किया जाए कि 10 साल में कुछ नहीं किया तो आपने तो जाना भी नहीं। जैसा चश्मा हमारे प्रधान सेवक के आंखों पर चढ़ा हुआ है, जैसा चश्मा हमारे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री की आंखों पर चढ़ा हुआ है, वैसा ही चश्मा आपने भी लगाया है। नहीं दिखी अस्सी नदी प्रियंका गांधी को और नहीं दिखी डिंपल यादव को, जो हमने जैसा कि वीडियो दिखाया था। अब तरस आता है किस पर, केकरा पर करी सिंगार मरद मोर, केकरा पर करी सिंगार मरद मोर, पिया मोर आन्हर, केकरा पर करी सिंगार। तो जैसे पीएम Modi वैसे ही सीएम योगी और वैसे ही यहाँ के प्रत्याशी अजय राय, वैसे ही राहुल बाबा, वैसे ही प्रियंका। प्रियंका भी एक बार चली थी प्रयागराज से नौकायन करते हुए, आई थी मिर्जापुर, काशी और यहां से आगे बढ़ी थी, उनको भी नहीं दिखा। जिंदा कौमों का धर्म है दिखाना और हम दिखा रहे हैं, आगे भी बढ़ रहे हैं और भी कुछ ऐसे स्थानों को दिखाएंगे। फिलहाल पीएम Modi को सद्बुद्धि दो, पीछे कोई बोलेगा नहीं। पीएम Modi को सद्बुद्धि दो, सद्बुद्धि दो, सद्बुद्धि दो। सीएम योगी को सद्बुद्धि दो, सद्बुद्धि दो, सद्बुद्धि दो। राहुल गांधी को सद्बुद्धि दो, सद्बुद्धि दो, सद्बुद्धि दो। प्रियंका गांधी को सद्बुद्धि दो, सद्बुद्धि दो, सद्बुद्धि दो। अखिलेश यादव को सद्बुद्धि दो, सद्बुद्धि दो, सद्बुद्धि दो। डिंपल यादव को सद्बुद्धि दो, सद्बुद्धि दो, सद्बुद्धि दो। अजय राय को सद्बुद्धि दो, सद्बुद्धि दो, सद्बुद्धि दो। बहन मायावती को सद्बुद्धि दो, सद्बुद्धि दो, सद्बुद्धि दो। दोस्तों, यह जो चालू हुआ है ना, उसके मूल में हम लोग हैं। जब अटल जी की पार्थिव उनकी अस्थियों को लेकर के विसर्जित करना था तो बगल में चंदौली के सांसद आ रहे थे डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे। हमने कहा इसी संगम पर विसर्जित कर दीजिए, अगर हो कलेजे में दम तो इसी संगम पर विसर्जित कर दीजिए ना। औकात नहीं हुई कि यहां विसर्जित कर दें। और हमने कहा अगर यहां नहीं कर सकते हैं तो जो वहां का संगम है वरुणा और गंगा का, वहीं विसर्जित कर दीजिए। हिम्मत नहीं हो पाई। दोस्तों, चुनाव अब आप कहेंगे इसी समय क्यों, इसको मैं 30 वर्षों से दिखा रहा हूं और लगातार 20-25 वर्षों के डॉक्यूमेंट्स हमारे पास हैं, पेपर की कटिंग है।
लेकिन यही वो अवसर है जब बंद आंखें न खुले, कान बहरे हो जाए, तो उनकी जकड़बंदियों को तोड़ने के लिए जनतांत्रिक आदर्शों का पालन करना ही पड़ता है। जिंदा कौमों को कुछ दिखाना ही पड़ता है, जिसे आप देख रहे हैं या सीधे सीधे कूड़ा कचरा और पॉलीथीन की फैक्ट्रियां तो इन्हीं के रिश्तेदारों के घर की है, आप पता ही है। पूर्ववर्ती सरकारों में भी नहीं बंद हुआ और वर्तमान सरकार में भी बंद नहीं हुआ। अधिकारी इन्हें दिखाएंगे नहीं, इसलिए अब पता नहीं किसका अवसर आएगा, मुझे नहीं पता। मैं अभी नहीं कह रहा हूं कि आप अजय राय को वोट मत दीजिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को वोट मत दीजिए, आप लारी साहब हैं उनको वोट मत दीजिए। लारी साहब ने भी गंगा के लिए बहुत काम किया है। गंगा उनकी मां नहीं है, गंगा उनके लिए नदी है, लेकिन गंगा जिनके लिए मां है, गंगा जिनको बुलाया था गंगा जी ने, न मैं आया था, न मैं आया हूं, न मुझे किसी ने बुलाया है, मुझे तो मां गंगा ने बुलाया है। अब हमारी मां नहीं रही। पहली बार ऐसा हो रहा है कि मैं नामांकन करने जा रहा हूं और हमारी मां नहीं है। लेकिन गंगा मैया ने कहा, बेटा हमने 10 साल पहले तुम्हें बुलाया था, अब तुम्हें गोद ले रही हूं। प्रधानमंत्री जी, यही गंगा मैया है। गंगा मैया को तो छोड़िए, संगम है महाराज, संगम है अस्सी मैया का और गंगा मैया का संगम है। आशा करता हूं आप सभी को थोड़ी थोड़ी शर्म आएगी। हमें तो शर्म आ रही है दिखाने में, लेकिन आप सभी को जिनका जिनका नाम लिया हूं, जिनका नाम छूट गया हो, कई लोगों ने कहा ममता बनर्जी कि हाँ उनके यहाँ भी चढ़ करके करूंगा बाबू, किसी से डर थोड़ा ही है, उनके यहाँ भी किया हूं, आगे भी करूंगा, आप देखते रहिए ना। ऋषिकेश से लेकर के और गंगोत्री से लेकर के वहां तक किया हूं। आप डालेंगे, बहुत से वीडियो पटना के हैं जहां शौच करने लोग जा रहे हैं, जहां नाले गिर रहे हैं, वहां भी मना किया हूं, टोकाटाकी किया हूं, आगे भी करता रहूंगा। लेकिन अफसोस कि ना तो अजीत अंजुम के समझ में आया और ना ही अजय राय के समझ में आया। बार बार दर्जनों बार अस्सी मैया को नाला नाला कह रहे हैं। अभी भी प्राकृतिक गुण है अस्सी में, अगर छह, अ, कुछ मीटर खुदाई अगर हो जाएगी तो भीतर से पानी आएगा।
अस्सी नदी को नाला बनाइए, ढक दिया, वो देख लीजिए नाला गिर रहा है, आप देख सकते हैं ये गंगा आज से नहीं है ये, यहाँ ये गंगा
हाँ, हाँ। ये नाला बहता हुआ गंगा में, ये देखिए गंगा की धार, ये हजारों गैलन पानी ऐसे गंगा में सीधे आ रहा है।
देखिए आप 24 घंटे और ऐसे कम से कम 50 नाले गंगा जी के अंदर गिर रहे हैं।
ये कौन सा एरिया हुआ?
ये इसको अस्सी नदी बोला जाता था, अब ये अस्सी नाला हो गया होगा, पचासों नाले गिर रहे हैं।
हाँ, तो यहाँ ऐसे कितने नाले ऐसे गिर रहे हैं गंगा में?
हाँ, ये अब क्या कौन सी जगह है ये? ये नगवा, नगवा अस्सी के आगे ये नगवा हो गया।
अच्छा,
यह प्राकृतिक गुण अभी भी विद्यमान है, ऐसा नदी वैज्ञानिकों ने कहा है। तो दोस्तों आज है 29 मई, 2024 चुनाव दो दिन और बाकी हैं और आशा करता हूं यह कार्यकाल तो खत्म हो गया, जिसका भी कालखंड आएगा कम से कम यह बदतर हालत अब नहीं रहेगी। नमामि गंगे तव पाद पंकजम। हे गंगा मैया, आशीर्वाद दीजिए कि हम ताकत के साथ बगैर किसी भेदभाव के साथ इसको हम करते रहें और जिस मेहनत और परिश्रम के साथ, अ, महाराज भगीरथ ने गंगा जी को यहाँ लाया था, उससे ज्यादा कुर्बानी, उससे ज्यादा बलिदान और उससे ज्यादा समर्पण त्याग की आज आवश्यकता है गंगा मैया को ठीक करने के लिए। मैं हूं ब्रजभूषण दुबे, विनम्रता के साथ हमारा प्रणाम स्वीकार करें।